Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम स्टडी करेंगे types of constrained motion. Constrained motion के टाइप्स हम करेंगे। और Constrained Motion क्या होता है? वो मोशन जो कि एक डेफिनेट डायरेक्शन में हो, यानी कि वो मोशन जो एक डेफिनेट डायरेक्शन में हो उसको क्या बोलते हैं? Constrained Motion बोलते हैं। तीन टाइप के Constrained Motion होते हैं। पहला क्या है? कंप्लीटली Constrained Motion, यानी कि वो मोशन जब भी दो पेयर्स के बीच में होगा, एक डेफिनेट डायरेक्शन में होगा, पर्टिकुलर डायरेक्शन में होगा, ठीक है। जब भी फोर्स लगाएंगे उसके ऊपर तो वो ऐसा मोशन होगा कंप्लीटली कंस्ट्रेंड, यानी खुद से ही एक Constrained Motion होगा, खुद से ही डेफिनेट डायरेक्शन में होगा, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है? मोशन हो रहा है पिस्टन का सिलेंडर के अंदर, आईसी इंजन के अंदर पिस्टन सिलेंडर है, तो पिस्टन का मूवमेंट होना सिलेंडर के अंदर एक डेफिनेट डायरेक्शन में है, तो वो किसका एग्जांपल है? Constrained Motion का, यानी कि कंप्लीटली Constrained Motion का एग्जांपल है, ठीक है। या फिर एक स्क्वायर बार स्क्वायर होल में, यानी कि पर्टिकुलर एक ही डायरेक्शन में मोशन होना, ठीक है। जैसे कि स्क्वायर बार स्क्वायर होल में only to and fro motion he transmit करेगा, ठीक है। ये क्या है? कंप्लीटली Constrained Motion का एग्जांपल है, ठीक है। और जो मान लो सर्कुलर शाफ्ट है तो लेकिन हमने कॉलर लगा दिया तो भी क्या होगा, एक डेफिनेट डायरेक्शन में ही मोशन का ट्रांसमिशन होगा, तो ये क्या है? कंप्लीटली Constrained Motion का एग्जांपल है। इनकम्प्लीटली Constrained Motion कौन सा मोशन होता है? जब मोशन दो पेयर्स के बीच में हो, एक डायरेक्शन से ज़्यादा डायरेक्शन में हो, यानी कि मोर देन वन डायरेक्शन में अगर मोशन ट्रांसमिट हो रहा है तो वो कौन सा इनकम्प्लीटली Constrained Motion है। उसको मोशन को क्या बोलेंगे? इनकम्प्लीटली Constrained Motion. एग्जाम्पल के लिए सर्कुलर बार सर्कुलर होल में मूव करेगा, वो क्या है? बार सर्कुलर बार, मान लो कॉलर यहाँ से हमने हटा दिया तो सर्कुलर बार सर्कुलर होल के अंदर जाएगा, तो रोटेशन के साथ साथ टू एंड फ्रो भी ये कर सकता है, यानी कि दो मोशन ट्रांसमिट कर सकता है, यानी कि रोटेशन भी कर सकता है और ये कर सकता है टू एंड फ्रो मोशन को भी कर सकता है, ठीक है। एग्जाम्पल ये क्या है? Circular bar in circular hole. फिर उसके बाद आता है पार्शली या सक्सेसफुली Constrained Motion. ये Constrained Motion जब पेयर्स के बीच में होता है, कंप्लीटली अपने आप से नहीं होता है, यानी कि वो मोशन जो खुद से कंस्ट्रेंट ना हो, खुद से कंप्लीट ना हो, हम कुछ और अ, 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 और तरीके से हम उसको कर, करवाएं, ठीक है। तो उसको उसको क्या बोलते हैं? तो पार्शली या सक्सेसफुली हमने करवाया गया, फोर्सफुली उसको किसी और अटैचमेंट के थ्रू हमने उसको Constrained Motion किया गया है। एग्जाम्पल के लिए शाफ्ट फुट स्टेप बियरिंग के अंदर, जैसे कि एग्जाम्पल में शाफ्ट है ये हमारा, और ये फुट स्टेप बियरिंग के अंदर शाफ्ट है हमारा। तो शाफ्ट फुट स्टेप बियरिंग के अंदर ये कि, आ, किस तरीका का मोशन, अगर लोड हमने ऊपर नहीं लगाया, ये क्या है, लोड लगा दिया ऊपर, ठीक है, तो ये क्या हो गया, सक्सेसफुली Constrained Motion हो गया। यानी कि एक लोड के द्वारा हमने क्या किया, उसको हम प्रॉपरली जो टू एंड फ्रो मोशन है ऊपर मोशन नहीं प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। तो एक कंप्रेसिव लोड अपवर्ड मूवमेंट को रोकने के लिए प्रोवाइड किया है, तो ये सिर्फ एक ही डायरेक्शन में हम सक्सेसफुली किया गया है, तो ये कौन सा है, पार्शली या सक्सेसफुली Constrained Motion है। और एग्जांपल क्या हो सकते हैं, इंजन वॉल्स, जैसे कि जो कि आईसी इंजन है उनकी वॉल्स है, जिसके लिए हमें ओपन और क्लोजिंग के लिए हमें कैम एंड फॉलोवर मैकेनिज्म की रिक्वायरमेंट होती है, तो वो किस तरह का एग्जाम्पल है, पार्शली Constrained Motion है। पिस्टन रेसिप्रोकेट कर रही है सिलेंडर के अंदर, वो भी क्या है, एक तरीके का पार्शली या सक्सेसफुली Constrained Motion है, ठीक है। आई थिंक आपको इतना क्लियर हो गया है। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी है या आपका कोई सजेशन है तो कमेंट करके आप बता सकते हैं। अगर अच्छी लगी है तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you, have a nice day.